हापुर जनपत के हापुर देहाथ था नक्षित्र के गाओं तगा सराय में एक घर में शादी की तेयारियां चल रही थी जिसमें 21 मई को 12 आतानी थी लेकिन मंगलवार की सुबह एक सिर्फिराय वक घर में घुसा और तमंचा निकाल कर नीतू नामक लड़की को गोली मार दी गोली चलते ही घर में शोर शराबा मच गया गोली की आवास सुनकर आसपास के लोग दोड़ कर मौके पर पहुँचे और पुलिस को सूचना दी घर में भी राती दे कारों की दीवार कुटकर पड़ोसी के घर जाप पहुचा जहां उसने अपने आप को फासी लगा ली मतिका की वकी पहचान दस्ताई निवासी सोनू प्रजापती के रूप में हुई है सुचना मिलते ही पुलिस के अलादिकारी घर जटना इस्तल पर पहुचे और दोनों शवों को कबजे मिले कर पोस्ट मॉटम के लिए भीज दिया मतिका के भाई के तहरीर के आदार पर मुकर्मा दर्सकर मामली की जार शुरू कर दिले है वंदे भारत के लिए हापोड से कपिल गुजर की रिप्जापती नाम है इसका इसने नीतू पजापती एक लड़की है उसके घर में घुसके उसको बोली मारी है और उसका पडोस के ही एक घर में उपर फसलोर पे जाके इसने फासी लगा लिए दोनों की ही मृत्ती हो गई है परीजन जो की भाई है में तका के उनकी तहरी पर मुकदमा पंजी कित किया जा रहा है और आश्यक विदिकारवई पचले जानकारी में आएक 21 को इसके शादी थी और समस्त पहलों पे गहनता से जाच चल लई है पोस्माटम की कारवई कराई जा रही है और सीगर ही 17 से